नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे विद्यापति की पदावली से बसंत खंड और इसका आज हम अंतिम पद कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं। यहाँ पर जो विद्यापति है, आप ये ध्यान में रखें कि इस पदावली का जो संकलन है या इसका संपादन है वो रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने किया है और विद्यापति की पदावली के नाम से इसका संकलन हुआ है। बसंत खंड में बसंत ऋतु के आगमन पर विद्यापति के जो विचार हैं वो अभिव्यक्त हुए हैं। तो यहाँ पर कवि क्या कहते हैं, मलय पवन बह बसंत विजय कहें कि मलय, मलय यानी दक्षिण से आने वाली जो पवन है वो बह रही है, दक्षिण दिशा से आने वाली मोहित करने वाली या मोहक पवन बह रही है, बसंत विजय कहें, और उसका बहना बसंत ऋतु की विजय का प्रतीक है, यानी बसंत ऋतु की विजय की गाथा वो कह रही है। तो यहाँ पर कहने का अभिप्राय क्या है कि बसंत ऋतु के आने से शरद ऋतु समाप्त हो जाती है। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि ये बसंत ऋतु की विजय है किस पर, शरद ऋतु पर, कि शरद ऋतु को हराकर बसंत ने विजय प्राप्त की और अब चारों ओर बसंत ऋतु व्याप्त है। भ्रमर करर करई रोर परिमल नहीं और, जो भंवर है, जो भ्रमर है वो क्या कर रहे हैं, करई रोर, रोर यानी शोर कर रहे हैं, चारों ओर उड़ रहे हैं और भंवरों का शोर चारों ओर वातावरण में फैला हुआ है। परिमल नहीं और, परिमल यानी सुगंध, क्योंकि बसंत ऋतु के आगमन से चारों ओर सुगंधित फूल खिले हुए हैं, इसीलिए परिमल का या सुगंध का नहीं है। और यानी किनारा, कि कोई और छोर किनारा नहीं है। ऋतुपति रंग देला हृदय रभस भेला, ऋतुओं के राजा, ऋतुपति यानी ऋतुओं के राजा बसंत ने सब और अपना रंग बिखेर दिया है। देला यानी दे दिया है, डाल दिया है, यानी बसंत ऋतु का प्रभाव प्रकृति पर फैला हुआ है। इसीलिए सभी प्राणियों के जो हृदय हैं वो रभस, रभस यानी उल्लास से भर गए हैं, अर्थात सभी के मन में आनंद और उल्लास उत्पन्न हो रहा है। अनंग मंगल मेली, अनंग कौन है, कामदेव। कामदेव ने चारों ओर मंगल का संचार कर दिया है, मंगल भावना का संचार कर दिया है, अर्थात सभी के हृदय में प्रेम का भाव हिलोरे ले रहा है। कामिनी करथु केली, और इसके साथ साथ जो कामिनी यानी सुंदर स्त्रियां हैं वो कर रही हैं केली यानी क्रीड़ाएं, कि सुंदर स्त्रियां इस मंगल वातावरण में क्रीड़ाएं कर रही है। तरुण तरुणी संगे, और इसीलिए जो यु तरुण यानी युवक और तरुणी अर्थात युवतियां साथ साथ रहते हैं। रैनी खेप भी रंगे, रैनी यानी रात्रि में, खेप भी व्यतीत करते हैं, रंगे यानी आनंद से, और वो अपनी जो रात्रि है वो आनंद से व्यतीत करते हैं।
विहरी विपद लागी, केसु उपजल आगी। विहरी विहरी से तात्पर्य यहाँ क्या है? वियोगिनी, विपत यानी विपदी, लागी लगी कि जो लेकिन ऐसे मौसम में बसंत ऋतु के अवसर पर या बसंत के आगमन पर जो विरहिणी युवतियाँ हैं, यानी जिनके पति या जिनके प्रेमी उनके साथ नहीं हैं, उन्हें अत्यधिक विपत्ति को झेलना पड़ता है। उनके लिए केसु के जो फूल हैं, जो सुगंध देने वाले कोमल केसु के जो फूल हैं, पुष्प हैं, वो भी अग्नि को उपजल उत्पन्न करते हैं कि उन सुंदर फूलों को देखकर भी उन्हें ऐसे लगता है कि चारों ओर आग फैली हुई है, क्योंकि केसु के फूल कैसे होते हैं? लाल रंग के। तो उस लाल रंग के फूलों को देखकर भी उन्हें ऐसे लगता है कि चारों ओर कष्टदायक आग फैली हुई है। कवि विद्यापति भान माननी जीवन जान। कवि विद्यापति जी कहते हैं कि हे माननी, माननी भान का मतलब कहते हैं, बखान करते हैं, जीवन जान कि तुम जीवन की विरह दशा को समझो। नृप रुद्र सिंह बरु मेदनी कल्पतरु, कि राजा रुद्र मेदनी यानी पृथ्वी पर, कल्पतरु कि राजा रुद्र इस पृथ्वी पर कल्प वृक्ष के समान है और सबकी कामना पूर्ण करते हैं। अतः हे माननी, माननी कौन है? सुंदरी नायिका राधा कह सकते हैं कि तुम उनका अपने जीवन में वर्ण करो। किसका? राजा रुद्र सिंह को अपने जीवन में तुम अपना लो। क्यों? क्योंकि वो कल्पतरु के समान है, सबकी इच्छाओं को जानने वाले और उनको पूर्ण करने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर विशेष की बात करें तो बसंत ऋतु के उद्दीपन रूप का चित्रण यहाँ प्रभावशाली ढंग से किया गया है। इसके साथ साथ मेदनी कल्पतरु की अगर बात करें तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। मंगल मेली, तरुण तरनी, विहरी विपद, यहाँ पर भी अगर देखें तो अनुप्रास अलंकार देखा जा सकता है। कामनी करथु केली, जो ये पंक्ति है कामनी करथु केली, यहाँ पर अगर देखें तो वृत्त्यानुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। संपूर्ण पद में संगीतात्मकता है, माधुर्य गुण है, श्रृंगार रस है, अभिधा लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है। और अपनी, जैसे कि हमेशा करते हैं, विद्यापति जी ने अपने राजा की प्रशंसा भी इस पद में की है। तो उम्मीद करती हूँ कि इसी के साथ आपको इस पद की व्याख्या बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।